हमने किया है उसका लाब आज लोगों को मिल रहा है विशेश कर मेरे नवजवानों को मिल रहा है डबल इंजिन सरकार बनने के बाद त्रिपुरा की अनेक पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर पहुचा है आत्यों आजपा की डबल इंजिन सरकार तुर्फ फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर भी नहीं बलकि सोशल इंफ्रासेक्टर भी बल दे रही है आज भाजपा सरकार की बहुत बड़ी प्राथ्पिक्ता ये हैं कि इलाच हर के नदीक हो सस्ता हो सबकी पहुच में हो इसमें आविश्मान भारत योजना पहुच काम आ रही है आविश्मान भारत योजना के तहट नौर्थ इसके गावों में साथ हजार से अधीड हिल्ट एंड वेल्नेस सेंटर स्विक्रुत हो चुके हैं इसमें से लगबग एक हजार सेंटर यहीं पुरा में बनाए जा रहे हैं इन सेंटर्स में हजारों मरीजों की कैंसर जाइबिटीज जैसी अनेक गंबीर बिमारियों के लिए प्रिनी हो चुकी है इसी प्रकार आईश्मान भारत पी-म जै योजना के तहट प्रिपुरा के हजारों गरीबों को पाँच लाख उर्पे तक के मुप्त इलाज की सुभिदा मिली पाथियों, टॉयलेट हो, पिजली हो, गैस कनेक्शन हो, इन पर पहली बार इतना व्यापक काम हुआ है अब तो गैस ग्रिड भी बना है, प्रिपुरा के घरों में पाइप से सस्ती गैस आए, इसके लिए डबल इंजिन सरकार तेजी से काम कर रही है और गर पाइप से पानी पहुचाने के लिए भी डबल इंजिन सरकार डबल स्पीड से काम कर रही है त्रिप तीन वर्षों में ही त्रिपुरा के चार लाख नए परिवारों को पाइप से पानी की सुभिदा से जोड़ा गया है 2017 से पहले त्रिपुरा में गरीबों के हक के राशन में भी लूट होती थी आज डबल इंजिन सरकार हर गरीब तक उसके हिस्से का राशन भी पहुचा रही है और भीते तीन वर्सों से मुप्त राशन भी उपलब्द करा रही है साथियों ऐसी सभी योजनाओं की सबसे बड़ी लाभारती हमारी माताएं बहने हैं स्रिपुरा की एक लाग से अधिक गर्बवती माताओं को प्रदान मंत्री मात्रू बंदना योजना का भी लाभ बिला है इसके तहट हर माता के बैंक खाते में ओशक आहार के लिए अजारों रुपिये चीजे जमा किये गए है आज अधिक से अधिक डिलिवरी अस्पतालों में हो रही है इससे मां और बच्चे तो उनों का जीवन बच रहा है स्पुरा में पहनों बेटियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस प्रकार यहां सरकार कदम उठा रही है वो भी बहुत प्रसांसनिया है कुझे बताया गया है कि महिलाओं के रोजगार के लिए सेक्ड़ो करोड रुपिय का पिशेश पैकेज सरकार ने दिया है कबल इंजिन सरकार के आने से लिपुरा में महिला सेल्फ एल्प्स ग्रूप की संख्या में नव गुना वृत्ति हुई है हाई यूर बेनों तसको तक टिपुरा में ऐसे दलों ने सासन किया है कि इनकी विचारदारा महत्वक खोचुकी है और जो अवसरवाद की राजनीती करते हैं जुनोंने तिपुरा को पिकास से बंचित रखा तिपुरा के पास भी जो सौसाधन थे उनका अपने स्वार्थ के लिए उप्योग किया इस सबसे जदा नुग्सान करीब को हुआ युवाओं को हुआ किसानों को हुआ और मेरी माताओं बेहनों को हुआ इस प्रकार की विचारदारा इस प्रकार की मानसिक्ता से चंता का लाप नहीं हो सकता यह केवल negativity फैलाना जानते हैं इनके पास कोई positive agenda नहीं है इस डबल इंजिन सरकार ही है इसके पास अंकल्प भी है और सिद्धी के लिए सकारात्मग रास्ता भी है जब कि निराशा फैलाने वाले लोग दिवर्जगियर में चलते हैं जब त्रिपुरा में एक्सेलेटर की जरूरत है आधियों सत्ता भाव की इस राज नीची ने हमारे जनजातिय समाज का पहुत बड़ा नुक्सान किया आधिवासी समाज को जनजातिय क्षेत्रों को विकांच से दूर रखा गया भाजपा ने इस राज नीची को बदला है यही कारण है कि आधि भाजपा आधिवासी समाज की पहली पसंद है अब यह भी गुजरात में चुला हुई है गुजरात में भाजपा को 27 साल बाद भी कतन जीत मिली है उसमें जनजातिय समाज का बहुत बड़ा योगदान है आधिवासीयों के लिए आरक्षित 27 सीटों में से 24 सीटे बीजेपी ने जीती है आधियों अटल जी की सरकार ने सबसे पहले आधिवासीयों के लिए अलग मंत्रान है अलग भजेट की ववस्ता की जबसे आपने दिल्ली में हमें आउसर दिया है तबसे जनजातिय समुदाय से जुड़े और मुद्दे को हमने प्रात्पिक्ता दी है जनजातिय समुदाय के लिए जो बजेट 21,000 करोड रुपिय था वो आज 88,000 करोड रुपिय है इसी प्रकार आधिवासी छात्र छात्राओं के छात्र बुर्ति भी दो गुने से अधिक्त की गई है इसका अलब प्रिपुरा के जनजातिय समाज को भी हुआ है 2014 से पहले जहां आधिवासी छेत्रों में 100 से कम एक लबे मोडल स्कूल थे वहीं आज ये संख्या 500 से अधिक पहुँच रही है प्रिपुरा के लिए भी इससे अधिक ऐसे स्कूल स्विक्रत हुए है पहले की सरकारे श्रीप आट दस वन उत्पादों पर ही MSP देती थी आज पासरकार नब्बे नब्बे वन उपजों पर MSP दे रही है आज आदिवासिक छेत्रों में चास अजार चे अधिक बंदन केंद्र है इनसे लगबग नव लाख आदिवासियों को रोजगार मिला है इस मैंसे अधिक तर हमारी बहने है ये भाजपा की ही सरकार है इसने बास के उप्योग को प्यापार को जन जातिये समाज के लिए सुलब बनाया आदियों ये भाजपा सरकार है इसने पहली बार जन जातिये गवरव दिवस को महत्वब समझा है 15 नवेंबर को अगवान बिर्शाम मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिये गवरव दिवस के रुपें देश भर में मनाने की शुरुवात हाजपा सरकार ने की देश की आज़ादी में जन जातिये समझाज के योगदान को भी आज देश दुनिया तक पहुंचाया जा रहा है आज देश भर में दस ट्राइबल फ्रीडम फाइटर मुजियम पनाए जा रहे हैं मैं यहां तर्इपुरामें भी आल में ही राष्टपती स्रिमती द्रौपती मुर्मु जी ने महराजा बिरेंद्र किशोर मानिक्य संग्रहारें और संसकृति केंद्र की कि आधार्तिला रखी है दिपुरा सरकार भी जन जातिय योगदान और संस्कृति के प्रत्यार प्रसार के लिए निरंतर प्रयास कर रही है दिपुरा की जन जातिय कला संस्कृति को आगे बढ़ारे वाली उभूतियों को अत्म सम्मान देने का सोभग्य भी भाजपा सरकार को ही मिला है ऐसे ही अनेक प्रयासों का परणाम है कि त्रिपुरा सहीद पुरे देश में चलन जाती है समुदाय का विश्वास आजपा पर सबसे अधीक है आई और मैंनों डबल इंजिन सरकार का प्रयास है कि त्रिपुरा के छोटे किसानों छोटे उद्यमियों उनको सबसे बहतर अवसर मिले यहां का लोकल कैसे ग्लोबल बने इसके लिए प्रयास किये जा रहे हैं आज त्रिपुरा का पाइनेपल विदेशों तक पहुंच रहा है यही नहीं सेंकडों मैट्रिक टान अन्यफल सबजियां भी आज मंगलादेश जर्मनी तुबई के लिए यहां से एक्सपोर्ट हुए है इसे किसानों को उपज का अधिक दाम मिल पा रहा है त्रिपुरा के लाखों किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी से भी अभी तक पांसो करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं आज इस प्रकार त्रिपुरा में हाजपा सरकार अगर बूड इंडिस्ट्री को बल दे रही है उसके सार्थक प्रणाम आने वाले कुछ सालों में आएंगे इससे त्रिपुरा के युवाओं को नए आउसर मिलेंगे कमाई का नाया माध्यम मिलेगा आज यो सबसे बड़ी बात यह है कि त्रिपुरा अब शान्ति और विकास के रास्ते पर चल पड़ा अब त्रिपुरा में विकास का डबल एंजीन परणाम दे रहा है मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ पर पूरा बरोसा है विकास की गति को हम और तेज करेंगे इसी विश्वास के साथ आज त्रिपुरा के उज्वल भविश्चे के लिए इन योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है मैं फिर से एक बार त्रिपुरा बास्यों को सुबकामनाई देता हूँ पधाई देता हूँ और आने वाले काल काल में त्रिपुरा नई उचाईयों को प्राप्त करें इसी अपेक्षा के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आज़ाए